हाई फ्रेंस तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले EPS KYC को लेकर जो कि हमारे EPF Members बहुत परशान है कि KYC हमारा Approval नहीं हो रहा है Bank KYC हो चाइब King KYC हो Penso Approval नहीं हो रहा है फ्रेंस तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे हमारा PF KYC कब approval होगा और इसका solution क्या है तो वीडियो को लाश्ट तक देखना वीडियो पे पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe कर दिना एंड वीडियो को like कर दिना फ्रेंज चलते अपने topic की तरफ जैसे कि आप देख सकते हो फ्रेंज हम unified पोर्टल पर यूए नमबर पास्वाड और capture code डाल के login हो चुके यह जो आपको अपको कट कर देना है फ्रेंज उसके बाद आपको KYC चेक करने के लिए आपको उपर मैनेज वाला option दिख रहा होगा फ्रेंज इस पर आपको क्लिक करना है मैनेज वाले option पर क्लिक करते हैं यहां पर आपके पास KYC वाला option आ जाता है इस पर आपको क्लिक करते हैं आपका KYC वाला पेज ओपन हो जाता है फ्रेंज आपी स्क्रॉल करके नीचे आओगे तो फ्रेंज यहां पर आप देख सकते हैं मेरा KYC यहां पर प्रेंडिंग बता रहा है बैंक यहां पर देख सकते हैं 21 जूलाई 2022 का है यह फ्रेंज अभी पैंडिंग विट इंपलोईर बता रहा है फ्रेंज डिजिटल सिग्नेचर के लिए बट यहां पर हमारा डिजिटल सिगनेचर नहीं मिला है इसके करान अमारा यहां पर पुरूर नहीं हुआ लेंगर को यह भी दिक्कत का सामना करना ऑद रहा है friends यहाँ पर पेप्रूवल नहीं मिल रहा हो बहुत दिन से पैंडिंग में इम्प्रोवлыर बता हैसी। तो मैं आपको बता दू यह सबका प्रोब्लेम आ रहा है friends सिर्प आप का नहीं आ रहे है कि मन में द filter होगा you कि हमारा ये approval कब होगा फ्रेंज तो मैंने employer से पूछा ये approval कब होगा तो employer ने ये बताया फ्रेंज कि ये हमारा server 30 ताइक के बीच में ये चालू हो जाएगा तो हम approval कर देंगे ये वीडियो आपको कैसा लगा प्रेंज कमेंट करके बताना और मेरे चैनल पर पहली बार आये हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना मिलते एक और न्यू इंट्रेस्टिंग वीडियो में